कास और प्रगती के लिए ऐसे इस बजट में बहुत सारे ऐसे बिंदू हैं अमरत काल का पहला बजट है यानि के अभी आदादी का 75 साल कंप्लीट हुए हैं और ये बजट ना केवल इस साल की प्रगती के लिए है ये एक ग्राउंड वर्क ले करता है आने वाले 25 साल के लिए दुख की बात यह है कि इतने सारे जो केंद्र सरकार ने एलोकेट करती है वो बिहार में पूरी मातरा से उसका यूडिलाइजेशन नहीं होता है नमस्कार आप न्यूज फोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना भारतिये जनता पार्टी की योर से राश्टिये उपाध्यक्ष विजयंत जैपांडा ने नितिस सरकार पर निशाना साधा है उन्होंने आरोप लगाते वे बिहार के ग्रोथ को लेकर कहा है क केंदर के तरफ से जो राशी दी जाती है राज्य सरकार को बहराशी सरकारी खजानों में पड़ी रह जाती है उसे खर्सनहीं किया जाता है चाहे हो आपको नप्य वीडियो के साथ छोड़े जाते हैं कि आगे और क्या कुछ क्याना है के विकास और प्रगती के लिए ऐसे इस बजट में बहुत सारे ऐसे बिंदू हैं मैं सबको तो उलेक नहीं कर पाऊंगा समय के वज़े से लेकिन कॉपरेटिव सेक्टर जो है बिहार जैसा प्रदेश का अर्थनेतिक विवस्ता में कॉपरेटिव सेक्टर का बहुती बड़ा हिस्सा रहता है और कॉपरेटिव सेक्टर की आमदानी पर जो टैक्स हुआ करता था 30 प्रतिशत को उसको 50 प्रतिशत कम किया गया है 15 प्रतिशत को ऐसे मैं बहुत सारे उधारन दे सकता हूँ आपको मैं कहा कि समाज के विविन वर्गों के लिए इस बजट में बहुत चिड़ा समाज के लिए जनजाती समाज के लिए जो निशाद समाज है उसके लिए भी बड़ी जो एलोकेशन रखा गया है 6,000 करोड कहना चाहूंगा कि ये अमरत काल का पहला बजट है यानि कि अभी आजादी का 75 साल कम्पलीट हुए है और ये बजट ना केवल इस साल की प्रगती के लिए है ये एक ग्राउंड वर्क ले करता है आने वाले 25 साल के लिए जो इंफ्रस्टर के मैं जिकर कर रहा हूं इस साल बजट में रखा गया है पचास ऐसे स्तान को प्रमोट किया जाएगा उसका इंफ्रस्टर्टर बिल्ड किया जाएगा जो परिटन के जाएगे क्योंकि इसमें पचास एरपोर्ट हो वाटर वेज हो और परिटन्स तल के विकास के लिए बहुत सारे फंडिंग और स्कीम्स है बिहार को इसको इसका फाइदा उठाना चाहिए दुख की बात यह है कि इतने सारे जो केंद्र सरकार ने एलोकेट करती है वो बिहार में पूरी मातरा से उसका यूटिलाइजेशन नहीं होता है आप अगर यह ध्यान रखें कि बिहार का ओवरॉल जो बजट है प्रदेश वो लगभग 2,37,000 करोर की है जिसमें से केवल बिहार का अपना कॉंट्रिबूशन लगभग 41,000 करोर का है बाकी सब केंद्र से या तो ग्रांट या किसी किसम का बजटरी सपोर्ट से एलोकेट होता है और दुख की बात यह है कि कई सारे बड़े केंद्र योजनाएं जो बिहार को आगे लेने वाले हैं वो किसी ना किसी कारण यहां लागू नहीं हो पा रहे हैं ऐसे दो तिन उधारन में देना चाहूंगा जो एक सबसे बड़ा योजना जो है नल जल योजना जो हर घर जल पहुँचा रहे हैं जो काम दस्कों से रुका हुआ था जो आदनिया मोदी जी के नेत्रुत में भारत में कोने कोने में गया है ये मैं मानता हूँ एक इतिहासिक बजट है और ये इतिहास संभव करने के लिए जो कटनाएं के बारे मैं थोड़ा उलेक किया ये कहूँगा जैसे की जी-एस-टी जी-एस-टी बीस साल से अपेक्षिद था मोदी सरकार आने के बाद ही जी-एस-टी लागू हुआ कई लोग इसका विरोध किये और कई लोग अभी देख रहे हैं कि जो प्रदेशों ने भी जी-एस-टी के थोड़ा उनका इतरास था वो अभी खुश है क्योंकि उनका अपना रेविन्यू बढ़ा है और लगभग हर महिना देड लाग करोर उससे लाब आता है देश को और वो होते हुए भी जो हमारे टैक्सपेयर्स हैं उन पर बोज़ कम हुआ है तो इसके बज़े से इस साल जो बज़ेट पेश किया गया है वो एक बहुत बड़ा विन-विन बज़ेट है एक तरफ से जो हमारे मध्यमवर के नागरिक हैं जो हमारे टैक्सपेयर्स हैं उन पर बोज़ कम किया गया है लेकिन साथ साथ देश के विकास के लिए सभी प्रदेशों के विकास के लिए बिहार के विकास के लिए allocation बहुत ही बहुत ही बढ़ा गया है मैं अगर उधारन दूँगा infrastructure का और infrastructure में investment करने से ही jobs create होते हैं newty दे सकते हैं इस बार इतिहास एक 10 लाक करोड का allocation जो हुआ है उसका मतलब पिछले साल से 33% इसको बढ़ाया गया है और ना केवल इतना ये ध्यान रखें कि 3 साल पहले कोरोना के असर होते हुए भी उस समय का इतिहासिक infrastructure का allocation रहा साड़े तीन लाक तो 3 साल पहले साड़े तीन लाक 2 साल पहले साड़े 5 लाक करोड का allocation रहा infrastructure के लिए ये जो इस साल जो चल रही है इसके लिए साड़े साथ लाक करोड का allocation हुआ और अभी इस बजट में साड़े साथ लाक करोड से 10 लाक करोड को बढ़ाया गया और ऐसा नहीं है थोड़ा बाद ले और ऐसा नहीं है कि ये जो budget allocation किये जा रहे हैं ये इस्तमाल नहीं हो रहे हैं आप देखिए लगभग पूरे allocation amount इस्तमाल हो रहे हैं जिसके वज़े से भारत की अर्थ विवस्ता लगातार कई सालों से और इस साल भी बड़े देशों में सभी बड़े देशों के अर्थ विवस्ता के मताबिक सबसे fastest growing सबसे तेजी से आगे बढ़ रहा है और यही संभव करता है इस तरह के allocation और यह जो budget allocation हो रहे हैं यह देश के समाज के सभी वर्गों के लिए सभी वर्गों के हित में हैं जैसे बिहार में बहुत सारे हमारे क्रिशी भाईयों है और अगर अब देखे इस साल तो क्रिशियों के लिए केवल credit guarantee scheme अभी 20 लाक करोड को बढ़ाया गया है और प्रधान मंत्री जो क्रिशी scheme है हर साल तीन बार जो direct benefit transfer किया जाता है बिहार में ऐसे लगबग 80 लाक की अवादी है क्रिशियों के जो इस से उनको फाइदा पहुँचता है क्रिश आपेदार झाल झाल